साथियों, आज 20 फरवरी 2024 से SSC GD का पेपर स्टार्ट है, जो कि 12 मार्च 2024 तक आपका पेपर चलेगा। और आज के इस क्लास में आज पूछे गए पहले शिफ्ट के 100% रियल क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। तो जो भी आज पेपर देकर आए हैं वो तो साथियों मिला लीजिए कि आपने जो सेंटर में क्वेश्चन का आंसर दिया वो सही है या गलत है, और जिनका पेपर अभी आने वाले दिनों में है वो तो साथियों कंप्लीट देखना, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट आपको मिलने वाले हैं आने वाले शिफ्टों में। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सुभाष राज और स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study 2.0 YouTube channel पर। क्लास में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे देता हूं जो मैंने कल ही अपलोड किया है स्टैटिक जीके का, स्टैटिक जीके के टॉप 500 क्वेश्चंस का एक मैराथन क्लास। वो अगर क्लास अगर आप देखकर जाते हैं साथियों, मैं 100% गारंटी देता हूं कि 10 से 15 क्वेश्चन आपको उसी क्लास से देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो उस क्लास को आप लोग जरूर देख लेना, चैनल के अंदर आपको मिल जाएगा स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके का पूरे 500 क्वेश्चन का संपूर्ण निचोड़। तो चलिए देख लेते हैं आज के पूछे गए क्वेश्चन आंसर। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन। देखिए, एक क्वेश्चन इस प्रकार से था कि इनमें से कौन सी भाषा सबसे प्राचीन है। साथियों, क्वेश्चन का लैंग्वेज थोड़ा अलग हो सकता है, बाकी क्वेश्चन जो मैं बताऊंगा आपको सेम वही क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, केवल क्वेश्चन का लैंग्वेज थोड़ा सा अलग हो सकता है क्योंकि बच्चे अच्छे से बता नहीं पाते हैं पेपर दे के आने के बाद, ठीक है। देखिए, तो इनमें से कौन सी भाषा सबसे प्राचीन भाषा है। इसमें ऑप्शन में संस्कृत अगर आपको दिया हुआ था तो संस्कृत करेक्ट आंसर हो जाता, और अगर संस्कृत नहीं था तो ब्राह्मी भाषा करेक्ट आंसर हो जाता, और अगर संस्कृत और ब्राह्मी दोनों दिया हुआ था तो ब्राह्मी को आप ज़्यादा प्रेफर करना, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन था कि इनमें से किसका संबंध उड़ीसा या ओडिसी नृत्य के कलाकार से है। ये टॉपिक भी आपको चैनल के अंदर मिल जाएगा, आप लोग देख लेना। साथियों, जो जो टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्लास मैंने करवाए हैं, भर भर के पड़े हुए हैं चैनल के अंदर, आप लोग देख कर जाना, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा पेपर में। तो देखिए, सबसे पहले तो जानते हैं कि ओडिसी नृत्य जो कि आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक है और ये उड़ीसा राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। तो देखिए, ओडिसी नृत्य के प्रमुख कलाकार केलुचरण महापात्रा, संयुक्ता संयुक्ता पनीग्रही, किरण सहगल, माधवी मृदल, कालीचरण पटनायक, इनमें से कोई भी एक आपको ऑप्शन में जरूर दिया हुआ था जो कि करेक्ट आंसर हो जाता। आगे एक क्वेश्चन पूछा था, नस्वर का विलोम शब्द क्या होता है। तो साथियों देखिए, नस्वर शब्द का विलोम शब्द होता है शाश्वत, ठीक है। तो शाश्वत, शाश्वत इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता। अब देखिए, आपसे आने वाले शिफ्टों में नस्वर का पर्यायवाची शब्द भी पूछा जा सकता है। तो देखिए, नस्वर का पर्यायवाची शब्द होता है, एक तो होता है आपका नासवान, एक होता है फानी, छई, छर, भंगुर, इसके अलावा मर्त्य आदि होते हैं नस्वर के पर्यायवाची शब्द। शाश्वत का पर्यायवाची शब्द क्या क्या होता है साथियों? तो देखिए, नित्य होता है, निरंतर, निरंतर होता है, सदैव होता है, सर्वकालिक, अटल आदि जो हैं ये शाश्वत के पर्यायवाची शब्द हैं। ये सब आपसे आगे आने वाले शिफ्टों में पूछे जा सकते हैं। आगे देखिए, क्वेश्चन था, सदुपयोग का विलोम शब्द क्या होता है। तो साथियों, सदुपयोग शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? दुरुपयोग होता है, तो दुरुपयोग करेक्ट हो जाता।
आगे एक क्वेश्चन था, उदारता का पर्यायवाची शब्द इनमें से क्या है? अब देखिए उदारता का पर्यायवाची शब्द आपको एक एक इन्हीं में से कोई एक आपको ऑप्शन जरूर दिया होगा, जैसे कि सह सहृदय हृदयता होता है, दयालुता होता है, दानशीलता होता है, दरियादिली होता है, इसके अलावा फराख दिली भी उदारता ही उदारता का ही पर्यायवाची शब्द होता है। तो इनमें से कोई एक आपको ऑप्शन में जरूर दिया हुआ था जो कि करेक्ट हो जाता। साथियों क्वेश्चन तो मिल जाते हैं, ऑप्शन बच्चे बता नहीं पाते हैं। एक क्वेश्चन था कि अलाउद्दीन अलाउद्दीन का चिराग होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो देखिए अलाउद्दीन का चिराग होना इस मुहावरे का अर्थ होता है आश्चर्यजनक, ठीक है, आश्चर्यजनक होना या अद्भुत वस्तु। तो कोई एक आपको ऑप्शन में जरूर दिया हुआ था इससे रिलेटेड जो कि राइट आंसर आपका हो जाता। एक और मुहावरा था कि झांसा देना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो देखिए झांसा देना मुहावरे का अर्थ होता है धोखा देना। बाकी एक बहुत ही सिंपल गद्यांश था जिसमें पांच क्वेश्चन आपको बताने थे। ये तो सबसे ईजी है, इसमें आप पांच क्वेश्चन आसानी से सही कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन था प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू की गई थी? तो अगर जनधन योजना की बात करें साथियों तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 28 अगस्त 2014 को इसकी शुरुआत की गई थी। आगे एक क्वेश्चन था 1975 में आयोजित पहला वर्ल्ड कप किसने जीता था? तो देखिए पहला क्रिकेट का वर्ल्ड कप जो कि इंग्लैंड में आयोजित हुआ था 1975 में, इसको वेस्ट इंडीज ने जीता था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाता वेस्ट इंडीज ने। आगे एक क्वेश्चन था कि किस राज्य के मरचा चावल को जीआई टैग जीआई टैग दिया गया है? तो भाई मरचा चावल जो है ना साथियों ये बिहार राज्य का है जिसको जीआई टैग दिया गया है, तो बिहार यहाँ करेक्ट आंसर हो जाता। तराइन का द्वितीय युद्ध, अब देखिए किसी किसी का कहना है तराइन का द्वितीय युद्ध था, किसी किसी का कहना है कि पानीपत का द्वितीय युद्ध था, तो दोनों ही बता देते हैं। तराइन का जो पहला युद्ध हुआ था साथियों ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था और तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था, ठीक है। और अगर पानीपत के युद्ध की बात करें तो पानीपत का पहला युद्ध 1526 में हुआ था, पानीपत का दूसरा युद्ध 1556 में हुआ था और पानीपत का तीसरा युद्ध 1761 में हुआ था, ठीक है। ये सब आपसे आगे जरूर पूछे जाएंगे, याद रखना। आगे देखिए क्वेश्चन आज पूछा गया था वर्तमान में भारत के सीजीआई कौन है, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो वर्तमान में भारत के सीजीआई कौन है? आपको साथियों चैनल के अंदर बहुत सारे क्लासेस मिल जाएंगे। अभी हाल ही में वर्तमान में कौन क्या है इससे रिलेटेड वो टॉपिक को देखकर जाना, आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो देखो डी वाई चंद्रचूड़ जो कि भारत के वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं और पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं। आगे एक क्वेश्चन था कि रंगा स्वामी कप का संबंध किस खेल से है? तो ध्यान से देखिएगा, रंगा स्वामी कप का संबंध किस खेल से है? तो साथियों सिंपल क्वेश्चन था ये, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता हॉकी से, ठीक है। रंगा स्वामी कप ये किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से। जैसे कि एक बहुत ही फेमस है आगा खां कप, ठीक है। आगा खां कप का संबंध किस खेल से है? तो हॉकी से। मैं ये टॉपिक भी आपको करवा दूंगा चैनल के अंदर। आगे एक क्वेश्चन था एशियन गेम्स हाल ही में कहां पर आयोजित हुआ था? तो देखिए अभी एशियन गेम्स जो है ना हाल ही में 2022-23 में आयोजित हुआ था साथियों, 2022-23 में। और ये कहां पर आयोजित हुआ था भाई? तो ये चीन में आयोजित हुआ था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाता चीन में, ठीक है।
आगे देखिए क्वेश्चन था ज्योतिबा फुले द्वारा किस संस्था की स्थापना की गई थी, या फिर क्वेश्चन ऐसा था कि सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी। तो देखिए अगर पूछा था ज्योतिबा फुले द्वारा किस संस्था की स्थापना की गई थी, तो सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873 में किसने की थी, तो ज्योतिबा फुले ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाता साथियों सत्य शोधक समाज। साथियों आप लोग क्लास को लाइक जरूर कर देना। आगे देखिए क्वेश्चन था संगीत साहित्य पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? तो साथियों कई लोगों को संगीत साहित्य पुरस्कार 2023 दिया गया है। ये ऑप्शन पर डिपेंड करता, पूरी तरह से ऑप्शन के अनुसार ये क्वेश्चन बनाने वाला था। आगे देखिए क्वेश्चन था कि किस मुख्यमंत्री को भयमुक्त राज्य बनाने के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुरस्कार दिया गया है? तो भाई इसका करेक्ट आंसर हो जाता है योगी आदित्यनाथ जी को। योगी आदित्यनाथ जो कि साथियों उत्तर प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। आगे देखिए हाई कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया किस प्रकार की है? ऑप्शन सरल, कठोर इस प्रकार से दिया हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता कठोर। ठीक है, हाई कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने की जो प्रक्रिया है वो कठोर प्रक्रिया है। आगे एक था उदार का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो उदारता पूछे या उदार, उदारता तो मैंने आपको बताया, फिर उदार का पर्यायवाची शब्द भी वही होता है, जैसे कि एक फराक दिल होता है, इसके अलावा क्षीर निधि होता है, दरिया दिल होता है, सरल होता है, सीधा होता है, विनीत, शिष्ट, उदाचरित, उदाच उदारचेता, इसके अलावा सहृदय, विशाल हृदय, सज्जन, महामना, सदाशय, महाशय, ताता, उदारशील, दानशील, दानी, ये सभी उदार उदार का ही पर्यायवाची शब्द होता है। इनमें से कोई एक आपको ऑप्शन में दिया हुआ था जो कि राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन था धर्म का विलोम शब्द क्या होता है? तो साथियों धर्म का विलोम शब्द अधर्म होता है। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था ये। एक तत्सम से क्वेश्चन आपको पूछा था कि ईट का तत्सम शब्द क्या होता है? तो ईट का तत्सम शब्द केवल इष्टिका होता है। सिंपल क्वेश्चन था ये हिंदी का। तो क्या हो जाता है इसका आंसर? इसका आंसर आपका इष्टिका हो जाता साथियों। आगे देखिए क्वेश्चन था कि हाथों से लिखी गई प्रति, है ना, हाथों से लिखी गई प्रति, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो जो हम हाथ से लिखते हैं, हाथ से लिखा गया पत्र, उसको क्या बोलेंगे? हस्तलिपि बोलेंगे या तो पांडुलिपि बोलेंगे। तो दोनों में से कोई एक आपको ऑप्शन में दिया हुआ था जो कि राइट आंसर हो जाता। आगे देखिए एक क्वेश्चन था भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? तो ध्यान से देखना, भारत के चौथे नंबर के राष्ट्रपति कौन थे? तो भाई श्री बराहगिरी वेंकटगिरी जी, ठीक है, श्री बराहगिरी वेंकटगिरी जो कि भारत के चौथे नंबर के राष्ट्रपति थे। एक साथियों केरल का कोई नृत्य पूछा था, किसी किसी का कहना है कि सर मोहिनीअट्टम पूछा था, तो अगर मोहिनीअट्टम पूछा था तो केरल हो जाता, या तो केरल का एक और शास्त्रीय नृत्य है कथकली, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन था कि मेंडलीफ, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कुल कितने तत्व मौजूद थे? तो भाई मेंडलीफ की आवर्त सारणी 1872 में प्रकाशित हुई थी और उस समय तत्वों की कुल संख्या थी तिरसठ। उसके बाद हेनरी मोजले ने आधुनिक आवर्त सारणी दिया और वर्तमान में तत्वों की कुल संख्या कितनी है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में? तो 118, ये भी याद रखना।
आगे एक क्वेश्चन था, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम संगीतकार कौन थी? तो देखिए भारत रत्न से सम्मानित प्रथम संगीतकार थी श्रीमती एम एस सुब्बलक्ष्मी। तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता श्रीमती एम एस सुब्बलक्ष्मी जी। आगे एक क्वेश्चन था करंट अफेयर्स का कि देखिए केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? साथियों ये सारा क्वेश्चन मैंने कराया है यार, अभी तक मुझे एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं लगा कि मैंने आपको नहीं कराया है। हिंदी को छोड़कर चैनल के अंदर जाइए, आपको मिल जाएंगे वो सारे टॉपिक जिसको पढ़कर इस बार आप अपने सीने में एक वर्दी लेकर आओगे, ठीक है। तो देखिए सीबीडीटी यानी देखिए central board of direct tax यानी केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष अभी कौन बनाए गए हैं? तो नितिन गुप्ता जी को। तो नितिन गुप्ता यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता। आगे एक क्वेश्चन था कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो देखिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम ये तो अहमदाबाद में स्थित है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाता अहमदाबाद, गुजरात में। आगे एक क्वेश्चन था, बिरजू महाराज का संबंध किस घराने से है? तो देखिए बिरजू महाराज का संबंध साथियों लखनऊ के काली कालिका बिंदादीन घराने से संबंधित है और ये कथक नृत्य के नर्तक हैं, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन था, इनमें से कौन सा पर्वत का पर्यायवाची शब्द है? तो अगर आपसे पर्वत का पर्यायवाची शब्द पूछा था तो ऑप्शन तो नहीं मिल पाए थे। पर्वत के पर्यायवाची शब्द सेल होता है, नग होता है, भूधर होता है, पहाड़, अंचल, महीधर, गिरी, इसके अलावा भूमिधर, तुंग, ये सभी जो है साथियों पर्वत के ही पर्यायवाची शब्द होते हैं। एक मेजर ध्यानचंद पुरस्कार से शायद आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, तो इसके बारे में वो क्वेश्चन नहीं मिल पाया है कि एक्चुअल क्वेश्चन क्या था। आपको ये याद रखना है कि मेजर ध्यानचंद पुरस्कार को पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था, ठीक है। आगे देखिए एक क्वेश्चन है, विद्यार्थी का सही संधि विच्छेद क्या होगा? ये आपसे पूछा था। तो भाई विद्यार्थी का सही संधि विच्छेद क्या होगा? विद्या जोड़ अर्थी होगा। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि क्रिकेट विश्व कप, वो तो मैंने आपको बता ही दिया कि सबसे पहले किस टीम ने जीता था, तो वेस्ट इंडीज ने जीता था, ये आपको याद रखना है साथियों, ठीक है। एक क्वेश्चन शायद ये पूछा था कि देखिए योजना आयोग का स्थान अभी किसने लिया है, यानी योजना आयोग का नया नाम आपसे पूछा था, तो उसका राइट आंसर आपका हो जाता नीति आयोग। साथियों अगर आप लोग पेपर देकर आए हैं, कोई भी क्वेश्चन याद है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना, और आपका पेपर कब है और किस दिन में है यह भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। एक क्वेश्चन ये भी था कि 6 से 14 वर्ष तक के आयु के बच्चों के बारे में जो है ना कि ये क्वेश्चन मुझे मिल नहीं पाया है, लेकिन निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान जो है वो 6 से 14 वर्ष तक के आयु के बच्चों को किया गया है, जिसका प्रावधान छियासीवें, जो कि छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था, और इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 21 का ए में है, ठीक है। तो साथियों ये किससे क्वेश्चन किस प्रकार से था ये मुझे मिल नहीं पाया था। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में। तो आप लोगों को सारे क्लास देखने हैं और वो मैं सारा टॉपिक इस चैनल के अंदर करवा दूंगा जिससे अभी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और जो स्टैटिक जीके वाला मैंने वीडियो बताया 500 क्वेश्चन वाला, उसको देखकर जाना, उसी से सारा पेपर आपका बन रहा है। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।